Hello दोस्तों, welcome to my channel plants for gardening में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आप लोगों के लिए बहुत अच्छा टॉपिक लेकर आई हूँ। जो लोग इस मानसून में adenium plant लगाते हैं या जिनके पास नहीं लगा है, वो लोग इस मानसून में adenium plant लगा सकते हैं। लेकिन मैं आज आप लोगों के लिए मतलब जो है इसमें ज़्यादा फ्लावरिंग कैसे लाना है प्लांट में, वो चीज़ आज मैं बताऊंगी आप लोगों को। अगर आप पहली बार adenium plant लगा रहे हैं तो, तो आपको इसकी केयर के बारे में पहले से पता होना चाहिए, तभी आप प्लांट को लगा सकते हैं। अगर आपको इसकी केयर के बारे में नहीं पता होगा, इसमें ये नहीं पता होगा कि हमें इससे फ्लावरिंग कैसे लेना है, कौन सा फर्टिलाइज़र इसको ज़्यादा पसंद है और कौन सा डालना है, कैसे डालना है, तो आप प्लांट को नहीं लगा सकते हो। तो आज मैंने आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा टॉपिक लाई हूँ कि adenium plant को कौन सा सबसे ज़्यादा फर्टिलाइज़र पसंद होते हैं, कौन कौन से फर्टिलाइज़र इसमें डाले जाते हैं, मतलब जो कौन कौन सी खादें इसमें डालनी पड़ती हैं और कैसे डालनी पड़ती है। मैं डालना भी बताऊंगी और नाम भी बताऊंगी, आपको मैं दिखाऊंगी, जिससे कि आपके प्लांट में ऐसी फ्लावरिंग हो। जैसे कि देख सकते हैं मेरे प्लांट में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग हो रही है, कलियां भी बन रही हो। ये डबल वाला है, जो मतलब डबल फूल खिलता है, हाइब्रिड वाला, वो वाला है। ये मैंने बाहर से मंगाया था कोलकाता नर्सरी से, जो मुझे वन थाउजेंड के पड़े थे छः प्लांट। अब इसमें फ्लावरिंग हो रही है और फ्लावरिंग के लिए कुछ चीज़ें देनी पड़ती हैं दोस्तों। कुछ लोगों के लिए बहुत टिपिकल प्लांट लगता है। ये देखिए मेरे पास ये वाला प्लांट आप देख सकते हो, इसकी ग्रोथ देख सकते हो। हालांकि ये मैंने बहुत आ, मतलब जो है टिपिकल प्लांट हम नहीं मानती हूँ इसको, क्योंकि ये कटिंग से बहुत आसानी से तैयार हो जाता। आप इसमें भी फ्लावरिंग देख सकते हो। ये कटिंग से प्लांट मैंने तैयार किया था और कटिंग से लगाया था पिछले साल। अब ये लमसम एक साल का हो गया है। और ये वाला भी मैंने नीलांबर नर्सरी से प्लांट मंगाया था। इसकी फ्लावरिंग देख सकते हैं आप, कलियाँ देख सकते हैं कितनी ज़्यादा बन रही हैं। तो आज मैं इन्हीं सब बातों को आपको बताने आई हूँ कि आपके प्लांट में भी ऐसी कलियाँ बन सकती हैं, फ्लावरिंग हो सकती है। और जो लोग पहली बार adenium plant लगा रहे हैं उनके लिए भी ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं इसमें कुछ चीज़ें बताऊंगी आपको, थोड़ी सी केयर बताऊंगी करना, जो इम्पॉर्टेंट बातें हैं इसके बारे में वो मेन मेन बताऊंगी, और फर्टिलाइज़र मैं दिखाऊंगी, बताऊंगी, डालना भी दिखाऊंगी। तो चलिए मैं शुरू करती हूँ वीडियो। तो सबसे पहली बात करती हूँ इसके बारे में इंपॉर्टेंट टिप्स क्या हैं। आप अगर पहली बार लगा रहे हो तो आप इसकी जो मिट्टी है बहुत ज़्यादा वेल ड्रेन बनाइए, बहुत ज़्यादा भुरभुरी हो सके तो हल्का सा उसमें कोकोपीट मिलाइए, बालू मिट्टी की मात्रा ज़्यादा मिलाइए, garden सॉइल लीजिए, लेकिन बहुत वेल ड्रेन मिट्टी बनाइए।
मिट्टी में फंगिसाइड और जो है नीम खली का प्रयोग ज़रूर कीजिए ताकि इसमें कोई फंगल ना लगे। मिट्टी बुरबुरी होनी चाहिए, बालू मिट्टी की मात्रा आपको मिट्टी में ज़्यादा मिलाना है। कुल मिला के आपको बहुत वेल ड्रेन मिट्टी बनाना है। दूसरी बात ध्यान ये रखना है आपको आपको मिट्टी का ही गमला लेना हो सके तो सेलो पॉट लीजिए, छोटा पॉट लीजिए, बहुत बड़ा पॉट आपको नहीं लेना है। सेलो पॉट लेंगे उसमें पानी नहीं रुकेगा और ड्रेन हो जाएगा। तो मिट्टी का सेलो पॉट आप लीजिए। मेरा तो देख सकते हो प्लास्टिक के गमलों में लगा है क्योंकि मेरे पास सेलो पॉट नहीं है, इसीलिए मैंने छोटे छोटे पॉट में लगा रखा है। आप ग्रोथ देख सकते हो, इसमें फ्लावरिंग देख सकते हो कितनी बढ़िया हो रही है। और जिसको केयर पता होता वो तो हर चीज़ में लगा सकता है। देखिए मैं है प्लास्टिक के ही, लेकिन मुझे पता है मुझे कैसे रखना है। ये वाला प्लांट भी प्लास्टिक में लगा हुआ है क्योंकि ये कटिंग से तैयार किया है। ये कटिंग से मैंने प्लांट बनाया है और मुझे कटिंग से लगाना और बनाना प्लांट बहुत ही ज़्यादा पसंद है। मैं हमेशा बनाती रहती हूँ। फूल देख सकते हैं, इसकी ग्रोथ देख सकते हैं और छोटे से डिब्बे में लगा हुआ, डिब्बा मतलब काट के लगाया था मैंने, उसमें लगा हुआ है। अब तीसरी बात ध्यान क्या रखना है आपको, इसको फुल सनलाइट में रखना है, शेडी एरिया में आपको नहीं रखना है, आपको फुल सनलाइट में रखना है जहाँ पे आठ से नौ घंटे की सनलाइट इसको बराबर मिलती रहे। सुबह ये नहीं कि आप ऐसी शेडी एरिया में रखिए जहाँ पे इसको सनलाइट ना मिले, क्योंकि फुल सनलाइट का ये प्लांट है। ये जहाँ पे सूखा होता है वहाँ पे मतलब ड्राई मौसम में भी ये चल सकता है, ऐसा प्लांट होता है। इसीलिए इसको रेगिस्तान का गुलाब कहा जाता है, क्योंकि वहाँ पानी की कमी होती है और पानी की कमी की वजह से ये प्लांट बहुत अच्छी ग्रोथ करता है। और ये सबका फेवरेट प्लांट होता है, सबके garden में लगता है। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे जानने वाले मेरे हैं जो लोग नहीं लगा पाते हैं, तो मैं उनके लिए स्पेशली ये वीडियो बना रही हूँ। पहली बार अगर आप adenium plant लगाते हो तो ये तीन चार बातें आपको ध्यान रखनी है जो मेन मेन है। आपको पानी कम देना है, मिट्टी वेल ड्रेन बनानी है, धूप में रखना है, फुल सनलाइट में रखना है। और इसकी इस समय जो मानसून चल रहा है दोस्तों, इस समय आप इसकी प्रूनिंग बिल्कुल भी मत करिएगा, कटिंग तो बिल्कुल भी मत लगाइएगा इस समय मानसून में, क्योंकि अगर आप प्लांट कटिंग करोगे, आपको पहली बार आप प्लांट लगा रहे हो, प्रूनिंग कर रहे हो पहली बार, तो आपको पता नहीं होगा कि प्रूनिंग करने के बाद प्लांट भी मर सकता है और जो है कटिंग भी फेल हो सकती है। तो आपको इन बातों का ध्यान रखना पड़ेगा, बस आपका adenium plant बहुत अच्छी ग्रोथ करेगा। तो मैं आज मेन टॉपिक पे आती हूँ अब, क्योंकि मैं ये वीडियो इसलिए बना रही हूँ कि आपके garden में अगर फ्लावरिंग नहीं खिल रही प्लांट में तो आपको करना क्या है, आपको कौन सा फर्टिलाइज़र इसको देना है और कौन सा फर्टिलाइज़र इसको सबसे ज़्यादा पसंद होता है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि प्लांट लगा लेते हैं लेकिन उनकी केयर, उनकी जो फर्टिलाइज़र जो पसंदीदा होता वो सारी चीज़ें उनको नहीं पता होता है दोस्तों।
तो चलिए मैं दिखाती भी हूँ आप लोगों को और बताती भी हूँ कि कैसे इस तरह के फ्लावरिंग आपके प्लांट में भी आ सकती है। जब हम प्लांट की जो मनपसंद खाद होती है, क्योंकि इन लोगों को भी बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र कुछ पसंद होते हैं, कुछ नापसंद होते हैं, इनकी भी पसंदीदा और नापसंदीदा होती है। हम लोग कोई भी खाद डाल देते हैं और ये सोचते हैं कि फ्लावरिंग होगी तो ऐसा नहीं है। तो चलिए मैं दिखाती हूँ कि adenium plant को कौन सी खाद ज़्यादा पसंद तो ये दोस्तों मैंने खा, इसके लिए जो खाद है वो मैंने निकाल लिया है, जो मैं न्यूट्रिशन अपने प्लांट में देती हूँ वही मैं आप लोगों को बता रही हूँ। ये मेरे पास ये छोटा चम्मच है, देखिए कितना छोटा सा है, और इसी से मैं डालूँगी। ये एप्सम सॉल्ट है जो देख सकते हैं आप लोग, दानेदार है और वाइट कलर का है। ये बोन मील है, ये adenium plant में बहुत अच्छा काम करता है। अगर कलियाँ ना बन रही हो, फ्लावरिंग ना खिल रही हो तो ये चीज़ डाली जाती। बोन मील ला के आप जो है इस छोटे चम्मच से, पॉट के हिसाब से, मेरा पॉट इस इतना छोटा है तो मैं इस चम्मच से डालूँगी। तो ये बोन मील है से डालूँगी। तो ये बोन मील है और ये पोटास है। पोटास कई कलर में आता है, मैंने पहले भी दिखाया है आपको कि पोटास ब्लैक कलर की भी आती है, वाइट कलर की भी आती है। तो यहाँ पे मेरे पास ये पिंक कलर वाला पोटास है और ये डीएपी है। डीएपी भी ब्लैक कलर में आती है, ब्राउन में भी आती है और वाइट भी आने लगी है। और ये फंगी साइड है थोड़ा सा मेरे पास, ये मैं डालूँगी। तो चलिए मैं बताती हूँ कि इसको कैसे डालना है। पहले भी मैंने आप लोगों को बताया है, लेकिन हमें अभी मैं डाल ही रही हूँ और मैं हर पंद्रह बीस दिन पे डालती रहती हूँ। तो मैंने सोचा आप लोगों को दिखाया जाए छोटा सा वीडियो बना के, ताकि आप लोग बहुत अच्छे से समझ पाएँ कि कैसे मैं अपने प्लांट में खाद देती हूँ इस तरह की फ्लावरिंग पाने के लिए। इस तरह की फ्लावरिंग पाने के लिए ही ये मैं दे रही हूँ। इसका काम जिन प्लांट में फूल ना खिलता हो, कलियाँ ना बनती हों, तो ये खादें चारों दी जाती हैं, पाँच हैं। तो मैं क्या करूँगी, ये छोटा चम्मच लूँगी और जिस पॉट में भी आपको देना है, इसमें तो मैंने दिया ही था इन पॉटों में, अब मैं देती हूँ इस पॉट में। ये वाला पॉट है, इसमें भी कलियाँ देखिए बन रही हैं। तो मैं, आ, मैंने इसमें अभी पंद्रह दिन पहले दिया था, बीस दिन पहले शायद दिया था। अब मैं इसमें फिर से एक बार दूंगी और एक पॉट और ले लेती हूँ जिसमें देना है, ये वाला ले लेती हूँ और इसको अच्छे से गुड़ाई पहले कर लेंगे। तो इसमें हल्की हल्की सी ऐसे गुड़ाई कर लेंगे। और मेरा औजार खुरपी पता नहीं कहाँ रखी है, बच्चों ने रख दिया है। तो मैं छोटी सी डंडी लूँगी और ऐसे ऐसे हल्का हल्का इसको किनारे किनारे ऐसे ही खुदाई कर दूँगी, मतलब गुड़ाई कर देना है। नीचे बहुत ज़्यादा जो है नहीं करना है, जड़ न टूटे इसकी।
इस तरह से कर देना है। ये देखिए, इसमें भी ऐसे ही कर लेंगे किनारे किनारे। और सबसे पहला काम आप लोग ये किया करिए कि बारिश के बाद बहुत ज़्यादा घास वास जम जाती है प्लांटों में, तो उसको निकालते रहा करिए। मतलब अपने प्लांट को क्लीन ज़रूर करा करिए। क्लीन करेंगे तो काफ़ी जो है अच्छा प्लांट देखने में भी लगता है और खाद वाद देने में भी काफ़ी आराम होता है। तो चलिए मैं बताती हूँ, थोड़ी सी इसकी मिट्टी में निकाल लेती हूँ किसी चीज़ में। तो एक पुराना गमला मैंने मंगा लिया है, इसी में मैं मिट्टी इसकी डाल दूँगी। तो इस तरह से निकाल लेना है। तो ये छोटा सा चम्मच मैंने लिया है और अब क्या करेंगे, सबसे पहले एप्सम सॉल्ट भर के चम्मच लेंगे इस तरह से और दे देंगे। अगर बहुत ज़्यादा छोटा चम्मच है तो आप एक से डेढ़ चम्मच दे सकते हो। ये मैंने एप्सम सॉल्ट दे दिया और एक चम्मच लमसम जो है, एक से डेढ़ चम्मच हम डीएपी डाल देंगे, क्योंकि मेरा पॉट ज़्यादा बड़ा तो है नहीं, तो इसलिए जो है डेढ़ चम्मच डालेंगे, क्योंकि मेरा चम्मच भी बहुत छोटा है। ऐसे किनारे देना है, फिर इसी तरह पोटाश देना है। डेढ़ चम्मच या दो चम्मच भी डाल सकते हो आप लोग। और दो चम्मच हम डालेंगे बोन मील, भर के दो चम्मच डालना है। और एप्सम सॉल्ट कम से कम आधा चम्मच इस तरह से डाल देना है। अब क्या करना है, ये जो मिट्टी निकाली थी मैंने वो डाल देना है इस पर। ये काम आपको इस समय करना है। अब अगर आपके प्लांट में फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो आप इस समय भी इसको दे सकते हो, आजकल में भी दे सकते हो। इस तरह से मिट्टी से बंद कर देना है और इसमें पानी छोड़ देना, बस इसको रख देना। इसी तरह मैं इसमें भी दूंगी, इसमें भी दे देना है आपको। डेढ़ चम्मच आपको एप्सम सॉल्ट दे देना है। एप्सम सॉल्ट अगर आपके पास नहीं है तो ये आपकी मर्ज़ी है, आप डालिए या ना डालिए, इसका कोई विशेष काम नहीं होता है, लेकिन मैं डाल देती हूँ थोड़ा सा। और ये ऑप्शनल होता है और आप डालिए या ना डालिए। इसी तरह डीएपी भी लमसम अंदाजे से एक जो है चम्मच दे देंगे इसको, और ऐसे ही किनारे ही देंगे जड़ से। यहाँ पे देखिए जड़ होती है और किनारे हमें देना है बिल्कुल इस तरह से। अब इसी तरह भर के हम दो चम्मच इसमें बोन मील भी डाल देंगे।
भर के डाल देंगे, ठीक है। बोन मील इसको बहुत पसंद होता है। अगर फ्लावरिंग बिल्कुल नहीं हो रही है तो बोन मील, डीएपी और पोटास, ये तीन चीज़ आप डाल दीजिए, बाकी आप कुछ डालिए चाहे ना डालिए। ये तीन चीज़ इसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, हंड्रेड परसेंट फ्लावरिंग होगी। तो इस तरह से इसको भी बंद कर देंगे। बस आपको इतना ही करना है। यही खाद में हर बीस दिन पे, एक महीने पे जब भी मतलब डालना होता है तब मैं दे देती हूँ। बस इस तरह से डाल के रख देना है, पानी दे देना है, इतना करना है। तो आपने देखा मैंने कौन-कौन सी खाद जो है इस्तेमाल किया है इसमें। तो ये वाला जो बचा है ये भी मैं किसी प्लांट में ही छोड़ दूँगी। तो आज मैंने आपको बताया कि अडेनियम में ऐसी फ्लावरिंग पाने के लिए आपको कौन-कौन सी खाद देनी है। अगर आपके पास है तो आप डाल सकते हो, नहीं है तो आप तीन चीज़ ले लीजिए। एक पोटास ले लीजिए, पोटास ले लीजिए, बोनमील ले लीजिए, डीएपी ले लीजिए और फंगीसाइड ले लीजिए। ये चार चीज़ आप ज़रूर डाल दीजिए, आपके प्लांट में ऐसी फ्लावरिंग हंड्रेड परसेंट होगी। तो आज का वीडियो कैसा लगा आप लोगों को, आप लोग कमेंट में बताइए, और अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए। और मेरे चैनल को जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो वो लोग भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि बहुत अच्छी अच्छी जानकारियाँ मैं लाती रहती हूँ, आप तक पहुँचाऊँ और नोटिफिकेशन भी आपको मिले। तो चलती हूँ, मिलती हूँ अगले वीडियो में कोई नई जानकारी के साथ, कोई नया टॉपिक को लेकर। तब तक के लिए आप लोग अपना बहुत सारा ध्यान रखिए, बहुत सारा ख्याल रखिए। तो ओके फ्रेंड, बाय।